दोस्तों, वैसे तो हम में से सभी ने कभी ना कभी लोहपथ गामिनी में सफर तो बहुत किया होगा, समझे ना, लोहपथ गामिनी यानी कि ट्रेन। दोस्तों बता दूं कि ट्रेन का सफर जब और भी ज्यादा मनमोहक हो जाता है जब हम ट्रेन के डब्बे के अंदर बैठे होते हैं, ट्रेन छुक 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 करके चलती रहती है और गुजरती है कई तरह के हिल स्टेशनों से, जंगलों से, पहाड़ों से, मैदानों से, पठारों से और ऐसे ऐसे खूबसूरत शहरों में से जिनको देखते ही हमारा मन अंदर से प्रफुल्लित हो जाता है। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारत के आकर्षक रेलवे स्टेशन जो प्राकृतिक सुंदरता और मनमोहक वास्तुकला से लबरेज हैं। नमस्कार, मेरा नाम है राजवीर और आप देखना शुरू कर चुके हैं आपका अपना vlogging channel जिसका नाम है व्लॉगिंग विद Rajveer. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों विश्व के अंदर भारत का रेल नेटवर्क सबसे बड़ा है। भारत में ऐसे कई रेलवे स्टेशन मौजूद हैं जो अद्भुत वास्तुकला के चमत्कार माने जाते हैं और अपनी मनमोहक सुंदरता के कारण चर्चा का विषय बने हुए हैं। अगर आप इन रेलवे स्टेशनों के बारे में नहीं जानते हैं तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा देखें, जहां हम आपको दिखाएंगे भारत के ऐसे कुछ चुनिंदा खूबसूरत रेलवे स्टेशन। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं छत्रपति शिवाजी टर्मिनल मुंबई का। जी हां, भारत के सबसे अद्भुत रेलवे स्टेशनों में शुमार छत्रपति शिवाजी टर्मिनस या विक्टोरिया टर्मिनस भारत के महाराष्ट्र राज्य की राजधानी मुंबई में स्थित है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनस को ज्यादातर सीएसटी या vt के नाम से भी जाना जाता है। मुंबई शहर का यह रेलवे स्टेशन अद्भुत संरचना और भारत में छत्रपति शिवाजी टर्मिनस वास्तुशैली लोथिक कला का एक आदर्श उदाहरण प्रस्तुत करता है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनस मुंबई की संरचना का निर्माण वर्ष 1878 में शुरू किया गया था और इसे वर्ष अठारह सौ सत्तासी में इसका निर्माण पूरा हुआ। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे यानी 1997 में छत्रपति शिवाजी टर्मिनस मुंबई को यूनेस्को के तहत विश्व विरासत स्थल में शामिल कर लिया गया था। यह स्टेशन मेट्रो सिटी और स्थानीय लोगों की भीड़-भाड़ का यथास्थान तक पहुंचाने के लिए हमेशा तैयार रहता है। घूम रेलवे स्टेशन पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में प्राकृतिक सुंदरता के मध्य स्थित घूम रेलवे स्टेशन भारत का बहुत ही आकर्षक रेलवे स्टेशन है। घूम रेलवे स्टेशन भारत का सबसे ऊंचा रेलवे स्टेशन है और दुनिया का चौदहवां सबसे ऊंचा स्टेशन है। यह रेलवे स्टेशन हिमालयन रेलवे का मुख्य हिस्सा है जो दार्जिलिंग घूमने आने वाले पर्यटकों के लिए यात्रा के माध्यम के रूप में कार्य करता है। और आपको बता दें कि घूम रेलवे स्टेशन काफी छोटा रेलवे स्टेशन है, फिर भी इसे भारत के सबसे खूबसूरत रेलवे स्टेशनों में से एक माना जाता है। दूध सागर रेलवे स्टेशन। दूध सागर रेलवे स्टेशन दक्षिणी गोवा का एक छोटा सा रेलवे स्टेशन है। जब प्राकृतिक सुंदरता की बात आती है तो दूध सागर रेलवे स्टेशन लोकप्रिय रूप से अपनी दावेदारी पेश करती है। रेलवे स्टेशन के बाईं ओर राजसी दूध सागर झरने के साथ दूध सागर रेलवे एक बहुत ही सुंदर दृश्य होता है, जो यात्रियों के लिए उनकी कल्पना से भी कहीं ज्यादा अधिक है। और यह रेल्वे स्टेशन चारों ओर हरे भरे सांगों के माध्यम से चलने वाले एक ग्रे ट्रैक जैसा दिखाई देता है। चारबाग रेल्वे स्टेशन लखनऊ। लखनऊ का चारबाग रेल्वे स्टेशन भारत के सबसे खूबसूरत रेलवे स्टेशनों में से एक माना जाता है। चारबाग रेल्वे स्टेशन का नाम लखनऊ में विद्यमान चार प्रमुख उद्यानों से लिया गया है। आपको बता दें, चारबाग रेल्वे स्टेशन एक शानदार इमारत है जिसमें शानदार एक्सटीरियर है और सामने एक गार्डन के साथ यह स्टेशन किसी पैलेस से कम नहीं लगता, जबकि स्टेशन की वास्तुकला में राजपूत और मुगल शैलियों का मिश्रण देखा जा सकता है। और इसके साथ ही इस रेलवे स्टेशन की एक और दिलचस्प विशेषता यह है कि स्टेशन का हवाई दृश्य शतरंज बोर्ड जैसा दिखता है, जिसके खंबे और गुंबद शतरंज बोर्ड के टुकड़े जैसे प्रतीत होते हैं। हावड़ा रेल्वे स्टेशन कोलकाता। अठारह सौ चौवन में निर्मित हावड़ा रेल्वे स्टेशन भारत का सबसे पुराना और मशहूर रेल्वे स्टेशन है। स्टेशन हुगली नदी के तट पर स्थित है और हावड़ा ब्रिज की मदद से कोलकाता से जुड़ा हुआ है, जो दुनिया की सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशनों में से एक है, जहां भारत में किसी भी अन्य रेलवे स्टेशनों के मुकाबले उच्चतम ट्रेन हैंडलिंग क्षमता है और लोगों की सेवा करने के लिए इसके पास तेईस प्लेटफॉर्म है, जहां लगभग छह सौ यात्री ट्रेनें प्रतिदिन स्टेशन से गुजरती है। Kanpur railway station. Kanpur railway station Uttar Pradesh का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है और भारत के चार मध्य रेलवे स्टेशनों में से एक है। कानपुर रेलवे स्टेशन की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुई थी, जो कि उन्नीस सौ तीस में पूरा हुआ था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कानपुर रेलवे स्टेशन के भवन के निर्माण की वास्तुकला लखनऊ के चार बाग रेलवे स्टेशन से प्रेरित है और इस रेलवे स्टेशन को वर्तमान में भारत के सबसे खूबसूरत व मशहूर रेलवे स्टेशनों की सूची में शामिल किया गया है। कटक रेलवे स्टेशन। भारत के सबसे खूबसूरत और आकर्षक रेलवे स्टेशनों में शुमार कटक रेलवे स्टेशन उड़ीसा के सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशनों में से एक है और यह रेलवे स्टेशन भारत के सबसे पुराने रेलवे स्टेशनों में से भी एक है, जो कि अठारह सौ निन्यानवे से लगातार भारतीय रेलवे नेटवर्क के साथ जुड़ा हुआ है। कटक रेलवे स्टेशन की सबसे प्रमुख विशेषता यह है कि इस स्टेशन को बाराबती किले के आकार में पुनर्निर्मित किया गया है और यह किला कलिंग में पूर्वी गंगा वंश के शासक के दौरान चौदहवीं शताब्दी में बनाया गया था। Vijayawada railway station Andhra Pradesh. Vijayawada railway station दक्षिण भारत के सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशनों में से एक है। भारत के इस खूबसूरत स्टेशन का निर्माण अठारह सौ अट्ठासी में किया गया था, जब दक्षिणी महाराजा रेलवे का मुख्य मार्ग व अन्य लाइनों से जुड़ा था। Vijayawada railway station Howrah junction Kanpur से सेंट्रल और नई दिल्ली के बाद देश का चौथा सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशन है। त्रिवेंद्रम सेंट्रल केरल। भारत के सबसे आकर्षक और लोकप्रिय स्टेशनों में से एक त्रिवेंद्रम सेंट्रल रेलवे स्टेशन केरल का सबसे बड़ा और सबसे व्यस्त स्टेशन है। इसे उन्नीस सौ इकतीस में बनाया गया था और यह भारत के सबसे पुराने रेलवे स्टेशनों में से एक है। इस रेलवे स्टेशन को अभी तक अच्छी तरह से व्यवस्थित रखा गया है।
श्रीनगर रेल्वे स्टेशन, प्राकृतिक सुंदरता से लबरेज श्रीनगर रेल्वे स्टेशन जम्मू कश्मीर का प्रमुख रेल्वे स्टेशन है, जो रेल मार्ग द्वारा श्रीनगर को जम्मू कश्मीर और भारत के अन्य प्रमुख शहरों से जोड़ता है। अपनी हसीन वादियों और मनमोहक सुंदरता से भरपूर श्रीनगर लाखों पर्यटकों को आकर्षित करता है और श्रीनगर रेल्वे स्टेशन इन्हीं पर्यटकों की यात्रा के लिए माध्यम के रूप में कार्य करता है। सेंट्रल रेल्वे स्टेशन चेन्नई, भारत के सबसे खूबसूरत रेलवे स्टेशनों में शामिल सेंट्रल रेल्वे स्टेशन चेन्नई का नाम भी है। भारत के सबसे खूबसूरत रेलवे स्टेशनों में शामिल चेन्नई सेंट्रल रेल्वे स्टेशन को दक्षिण का प्रवेश द्वार भी माना जाता है और यह दक्षिण भारत के सबसे महत्वपूर्ण रेलवे स्टेशनों में से एक है। सेंट्रल रेलवे चेन्नई 143 साल पुराना रेलवे स्टेशन है और इसे वास्तुकार हेनरी इरविन ने डिजाइन किया था। रेलवे स्टेशन चेन्नई देश के सबसे पुराने रेलवे स्टेशनों में से एक है। Dwarka railway station, Dwarka railway station Bharat के सबसे आकर्षक रेलवे स्टेशनों में से एक है और यह रेलवे स्टेशन अपनी संरचना के कारण आकर्षण का विषय बना हुआ है। शायद आप सुनकर थोड़ा अचंभित भी हो सकते हैं। द्वारका रेलवे स्टेशन की संरचना यहाँ के अन्य प्रसिद्ध मंदिरों के समान है और यह स्टेशन दूर से देखने पर एक विशाल मंदिर की तरह प्रतीत होता है। इसी वजह से द्वारका रेलवे स्टेशन को भारत के सबसे आकर्षक व सुंदर रेलवे स्टेशनों की सूची में शामिल किया गया है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं मेरे द्वारा दी हुई जानकारी से आप जरूर लाभ उठाएंगे। मैं आपका दोस्त राजवीर फिर मिलता हूं किसी और वीडियो में किसी नए ट्रैवल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। जय हिंद।